Hi friends, welcome to my YouTube channel Unlimited Travel and Food अब तक जिनों ने भी इसे सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज सब्सक्राइब कीजी आज हम Vietnam Trip Series के दूसरे दिन में है आज के वीडियो में हम War Remnants Museum जा रहे हैं और वहां हम देखेंगे कैसे Americans ने एक खतरना Chemical Agent Orange का यूज किया था अब जानते हैं Agent Orange के बारे में Americans ने काफी Dangerous Chemicals यूज किये थे इस वार में बट उसमें से सबसे Deadliest Chemical था Agent Orange जो नीचे आप देख रहे हैं बकसे में ये कुछ मास्क से जो उस समय उन लोगों ने यूज किया था इससे बचने के लिए इसमें एक powerful component था Dioxin उसका impact आज तक Vietnam के लोग भुगत रहे हैं Dioxin बहुत ही toxic और organic pollutant था जिसके वज़े से cancers, diabetes, birth defects और बहुत सारे disabilities होते हैं करीवन 50 million liters, that is 13 million gallons जिसमें 170 kilo Dioxin था इतना जादा chemical के साथ US ने attack किया था ऐसा माना जाता है कि 4,000,000 Vietnamese लोगों को इसका effect हुआ था तो इससे ही हमें पता चलता है कितना powerful chemical था वो chemical जो US ने बेरहमी से वहां spray किया था जब मैंने भी museum में लगाए हुए photos देखे थे तो मेरा आंक भर आया था याद कीजिए भोपाल gas tragedy के समय क्या हुआ था almost ऐसा ही एक situation हुआ था हमारे भारत में भी जो photos आप देख रहे हैं यह वहां के बच्चों के photos है जो यह chemical effect के वज़े से उनके जीवन में बहुत सारे मुश्किले आये थी किसी का ठीक से growth नहीं हुआ था किसी के चेहरे ठीक से form नहीं हुए है ऐसे बहुत सारे दिक्कते हुई थी वैसे ही एक छोटी सी बच्ची है जिनका मानसिक संतुलन ठीक हो गया था इस chemical effect के वज़े से ऐसे ही बहुत सारे बच्चे है बड़े बुज़ूर्ग ऐसे बहुत सारे लोग है जो इस chemical effect के वज़े से PD थै आगे भी ऐसे ही बहुत सारे photos आप देख सकते है वैसे ही छोटे बच्चे जो जनम हुए थे उनका भी ठीक से ग्रोथ नहीं हुआ था ये चौथा PD चल रहा है फिर भी अभी भी उस chemical effect अभी भी वहाँ पे present है आगे भी ऐसे ही photos आप work related भी आप देख सकते है आगे भी आप देख सकते है Friends, अगर आप ये वीडियो ध्यान से देख रहे है तो आपने एक बात notice की होगी कि ये पूरा room उन्होंने orange color से paint किया है ये सब उस agent orange के effects उस time पे जो भी कुछ होए थे उन सब को याद करते हुए ये setup बना के रखा है अब हम देखते हैं वो section जहाँ पे Vietnamese बच्चों ने बहुत सुंदर paintings बनाए है बहुत सारे handicrafts बनाए है बहुत सारे अपने कलाप रदरशित किये है वैसे ही आप देख सकते हैं एक छोटा सा लड़का जो हाँ पे पियानो बजा रहा है ये काफी मैंने जब इसको देखा तो मुझे बहुत दुख हुआ क्यों ही इसका तो eyelids भी है नी ये सब उस chemical effect के वज़े से हुआ है वहाँ जो भी tourist इसे देख रहे थे उन सब के आखों में उन सब के आखे बहराए और वे रोने लगे वैसे ही पीछे एक छोटा सा बच्चा है जो करीबन 10-14 साल का होगा लेकिन अगर आप उसको देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये बहुत छोटा सा बच्चा है लेकिन इसका growth ठीक से हुआ नहीं इसके लिए वो इस condition में मैं भी उसका वीडियो ठीक से ले नी पाए क्योंकि मुझे भी बहुत दुख हो रहा था आगे भी ऐसे बहुत सारे पेंटिंग्स है जो आपके बच्चों ने agent orange के related बनाए है आप इनको एक बाद देख सकते हैं अगर हम war के बारे में पड़ी तो हमें पता चलता है कि US का कोई मोटीव नहीं था लेकिन बे वज़ा उन्होंने इस war को शुरू किया और इतने सारे लोगों की जान ली 1949 में चाहिना एक communist राज्य बन गया था और वे North Vietnam को कंट्रोल कर रहे थे US को डर लगा कि कहीं ये communism South Vietnam और बाकी राज्यों में भी ना फैले इसलिए उन्होंने तै किया कि वो South Vietnam इस government को help करेंगे इस वज़ा से काफी issues हुए North और South Vietnam के बीच और इस बात का फाइदा उठा कर US ने Vietnam के साथ लड़ाई करने लगे अप्रोल करेंगे इस बात कर दो लगे इस बात कर दोग्यों में भी ना बात कर दोग्यों में भी आपके लगे आप देख रहे हैं ये एक सीवर है जो थैंग पॉंग विलेज में था इस विलेज में मिस्टर बुई नाम का एक व्यक्ति रहता था इस वार में US मिलिटरी ने अपने सबसे सिलेक्टिव रेंजर्स सील रेंजर्स को इस गाव में भीजे ताकि वो लोगों को मार सकी उसी समय मिस्टर बुई ने उनके तीन पोतों के साथ इस सीवर में छुपे हुए थे लेकिन उस समय दो बच्चों को जो आट और दस साल के थे सील रेंजर्स ने उन्हें मार दिया और तीसरे बच्चे को इतना टॉर्चर किया कि उसके पेट को चीर के उसके अंदर का सारा ओर्गन्स निकाल दिया और ये सिफ छे साल का बच्चा था उफ कितनी मुश्किल घड़ी थी वो हम तपस इन तीन बच्चों को ही जानते हैं इस म्यूजियम के वज़े से लेकिन आप सोच सकते हैं कितने मासूम बच्चों को कितने बड़े बुज़ुगों को इतने बेहरेनी से इतना टॉर्चर करके उन लोगों ने मारा होगा कितने पथर दिल होंगे ना बोलो कितने अचाल को ROS är में इत्स,क्ет व दो भर सकते,में गपनिे हो etiquette खैक वांस,थे दिल हो टो है झाल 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 झाल